मुख्यमंत्री अखिलेश यादव का अब पता बदल जाएगा। मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने चार विक्रमादित्य अपने नाम पर आवंटित करा लिया है। ये पूर्व मुख्यमंत्री के तौर पर ये बंगला आवंटित हुआ है। इसकी बात अगर बताएँ तो जस्ट इसके बगल में पाँच विक्रमादित्य मार्ग है जो कि मुलायम सिंह यादव को आवंटित हुआ था मुख्यमंत्री के तौर पर, पूर्व मुख्यमंत्री के तौर पर, और अखिलेश यादव अभी तक यहीं पे रहते थे। पाँच कालिदास मार्ग जो उनका मुख्यमंत्री आवास है उसमें वो ज़रूर रहते थे। सरकारी कामकाज और कैंप ऑफिस के तौर पर वो पाँच कालिदास मार्ग का अब तक का कार्यभार वहाँ पे होता था, लेकिन वो रात में आ जाते थे, अपने परिवार के साथ रहते थे। उसके बाद सुबह तड़के जाकर कालिदास मार्ग में अपने कामकाज और कार्यकाल को पूरा देखते थे, वहाँ से पूरी कार्रवाई करते थे। लेकिन अब जब अगर सत्ता रूढ़ वापस नहीं आई समाजवादी पार्टी, तो चार जो विक्रमादित्य मार्ग है वो अखिलेश यादव का नया पता हो जाएगा। इसके लिए शुभ मुहूर्त भी निकाल लिया गया है इसके गृह प्रवेश का, और ये शुभ मुहूर्त सात तारीख को बताया जा रहा है। आने वाली सात अक्टूबर की अगर बात की जाए तो ये माना जा रहा है कि गृह प्रवेश हो सकता है। इसके लिए बाकायदा शुभ मुहूर्त देखा गया है, क्योंकि कल मुख्यमंत्री ने जिस तरीके से लोक भवन का उद्घाटन किया था वो भी शुभ मुहूर्त देख के किया था। और मुख्यमंत्री अब चाहते हैं कि शुभ मुहूर्त में ही सारे कार्य हो, क्योंकि वो चाहते हैं कि आगामी चुनाव के पहले सब कुछ शुभ शुभ रहे। लेकिन जिस तरीके से पार्टी के अंदर जिस तरीके से खींचातान हुई और उसी वजह से शायद उनको अपना मुख्यमंत्री जो बंगला है वो अलग से आवंटित कराना पड़ा। अगर यहाँ की बात करें पांच काली विक्रमादित्य मार्ग की, जहाँ मुलायम सिंह यादव रहते हैं, तो वहाँ मुलायम सिंह यादव के साथ उनके अखिलेश यादव की जो जो मुलायम सिंह यादव की है वो दूसरी धर्मपत्नी साधना गुप्ता भी रहती है, उनका परिवार रहता है, अपर्णा यादव रहती है और प्रतीक यादव रहते हैं। और जहां माना जाता है कि उन दोनों के बीच में आपसी जो सामंजस्य है वो सही नहीं है, इसको लेकर उन्होंने यहाँ आवंटित कराया गया। अगर यहाँ की बात की जाए तो बयासी लाख रुपए अब तक इस आवंटन पे खर्चा हो चुका है। इसका दूसरा गेट उन्नीस विक्रमादित्य मार्ग की तरफ भी इसका रास्ता जाएगा, ताकि मुख्यमंत्री जो अखिलेश यादव है आने वाले समय में अपने पिता और पार्टी कार्यकर्ताओं दोनों के बीच में जो सामंजस्य है वो बना सके और दोनों का तालमेल बैठ सके, इसलिए ऐसा रास्ता, ऐसा मकान चुना गया है। और इस, इस मकान की खासियत यह है कि इसमें अब तक बयालीस बयासी लाख रुपए खर्चा हो चुके हैं, जिसमें इंग्लिश स्टाइल में ये मनाया जा रहा है, जिसमें वुडन वर्क और जो मार्बल है उसका इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा किया जा रहा है। अब जब ये दरवाजे खुलेंगे तब देखना होगा कि इसमें किस तरीके से और कितना भव्य ये मकान मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के लिए बनाया गया है। वीडियो जर्नलिस्ट मिथिलेश के साथ अभिषेक मिश्रा, लाइव टुडे लखनऊ।